हिंदू धार्मिक गरंतों में वर्ट पुर्णिमा का विशेश महत वो बताया गया है। साल दोजार चोबिस में वर्ट पुर्णिमा 21 और 22 उनको होगी जिसमें स्वागन महिलाओ द्वारा वर्ट सावित्री वरत की कथा और वरत किया जाएगा। आज आता है कि जिन महिलाओ का वर्ट सावित्री वरत छूट गया हो उनके द्वारा इस दिन वरत करने से उसका कई गुनाफल प्राप्त होता है। इसकी जानकारी हमने हरद्वार के जोतिसी इंडित स्रीदर सास्त्रे से की उन्होंने क्या कुछ कहा है सुनिये। छे जून को वर्ट सावित्री अमावस्या का पर्व विदिविधान से मनाया गया और सभी ने धर्म लाव उठाया। तो हमारा हिप्राई यह है जिन महिलाओं का यह वरत किसी भी कारण से छूट गया है। वे अभी 21 और 22 जून को जो पूर्णिमा पड़ रही है इसमें इस वर्ट को कर सकते हैं क्योंकि पूर्णिमा में इस वर्ट सावित्री के वर्ट को करने का बहुत ही बड़ा महत्व है जो सास्त्रों में इसका वर्नाया है। क्योंकि जो सुकल पक्ष होता है उसमें कहीं गुना फल उसका फ्राप्थ होता है एक सूती धागे के द्वारा वट वरक्ष की साथ परिकर्मा करें और परिकर्मा के पश्चाद उसकी कहानी भी कहें और तत्पश्चाद आरती भी करें सरदा भक्ती से जहां पर हमने कथा करन है वहां सवच्चतागा विध्यान रखें और सरद्धा वक्ति से इस परकार करने से हमारा जो वर्त पूर्ण हो जाता है इस जून और बाइस जून 21 और बाइस जून को पूर्णीमा का कि तितिए अर्था जो 21 जून है उस दिन तो वर्त की पुरुणिमा है तो अगला दिन है जो संपुर्ण जो होती है पुरुण चंद्र होता है उस दिन उस दिन असनान की पुरुणिमा होती है उस दिन असनान करने का विशेश महत तो होता है किसी भी हम नदी में किसी भी गंगा नदी में कोई भी सर देश्ट फल मिलता है